सेवा तो हम किसी न किसी की करते ही हैं लेकिन निस्वार्थ भाव से दूसरों के लिए की गई सेवा ही सबसे उपर होती है और उससे भी बड़ी बात तो तब होती है जब हम अपने पूझने गुरू के दिशा निर्देश से लोगों की सेवा में अपना जीवन गुजार देते हैं और उससे अपनी आत्मसंतुष्टी की अनुभूती करते हैं कुछ ऐसी ही है सिखों के द्वारे की जाने वाली कार सेवा सभ सत्गुरू के दिने विच दुनिया सेव कमाई है तांदर गह बैसन पाई है जदो इस दुनिया दे अंदर सेवा कर दे हैं उस सेवा पावना दे नाड सेवा कीती हुई दे नाड दरगा दे अंदर सानु स्थान मिल दाए कार सेवा संस्कृत का शब्द है जिसका अर्थ होता है कर यानि हाथ और सेवक यानि मदद करने वाला सिक में कार सेवा करने वालों को सेवादार के नाम से जाना जाता है जो सबका भला चाहते हैं और कभी किसी से बैर नहीं रखते सभी सेख अपने गुरू, गुरू ग्रंच साहिजी से प्रेणना लेकर ही उन लोगों की सेवा बिना स्वार्थ के करते हैं जिन्होंने दूसरों के लिए अपनी सेवा दी गुरू कहते हैं कि सेवा करने से शांती मिलती है इसलिए ये मत सोचो कि तुम है क्या मिलता है, ये सोचो कि तुम दूसरों को क्या देते हो ये सेवा एक समुदाय के सम्मंद के लिए ही नहीं, बल्कि विक्ति को कर्तव विबोद भी कराती है अठ्री पैदा है सेवा करने नाळ साठे अंदर दी हो में मलीनता है, इसलिए नहीं निमरता विचा है अलग अलग धर में सेवा के अलग अलग तरीके बताए गए हैं, लेकिन सबका मूल एक ही है, सामुहिक रूप से जन कल्यान की बात करना अपनों के लिए ना सोच कर दूसरों की हित की बात करना सिख लोग इस कारे में जादा शामिल है जो गुरु का लंगर कीरतन पार्ट के जरीए लोगों की सेवा करते हैं जिसमें बरतंधोना, जमीन की सफाई करना, खाना परोसना इत्यादी शामिल है ऐसे बहुत ही कम लोग हैं जो अपनी जिन्दगी का कीमती समय लोगों की सेवा में लगाते हैं और ये अपनी जिन्दगी तक लोगों की सेवा में ही गुजार देते हैं झाल